का अपडेट हम आपको दे दे बारवे राउंड के बाद राज़त 16,620 वोट से आगे चल रही है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर राज़त के अमर पासवान को 36,640 वोट मिले हैं बड़ी खबर इस वक्त की बता रहे हैं जहाँ पर बारवे राउंड में बीज एज़ेपी के बीच वारवा राउंड के बाद राज़त 16620 बोट से आगे चल रहा है एक बड़ा अंतर बोट के एक बड़ी ग्याप यहाँ पर देखने को मिल रही है और अब सीधी टककर एज़ेपी और वी आईपी के बीच क्योंकि राज़त पहले नंबर की पोजिशन पर लगातार बनी हुई है डटी हुई है और जो दावा जिस कॉन्फिडेंस के साथ अमर पास्वान ने ये दावा किया के जीत होगी जीत बिलकुल नजर आ रही है क्योंकि बारवे राउंड तक देखे आर जेडी आगे चल रही है अमर पास्वान ने जो बयान दिया उन्होंने ये बेकुल अस्वस्त होकर निश्चिंत होकर और पूरी तरीके से कॉन्फिडेंट होकर ये कहा है कि जीत आर जेडी के होनी तैह है और देखिए हमने अजाज एहमत से भी बात की है आर दिख रहा है और राज़त का ये साफ तोर पर राज़त ने मन लिया है कि आखिरकार इस स्पीक पर जीत जो है वो उनकी ही होने वाले है और टकर बीजेपी और वी आईपी के बीच है बड़ी अपडेट हम आपको लगातार सुबा से दे रहे है बारवे राउंड में भी य आईपी और बीजेपी के बीच है लेकिन ये भी दिल्चास्प होगा कि आफिर इन दोनों में से जीत किसकी होती है आफिर सहरा किसके सर सचता है दूसरे नमबर के लिए कि पहले नमबर पर आरज़ेटी पूरी तरीके से कप्चा बनाएंगे है तो देखिए बावे राउंड के बाद भी राज़ेट आगे चल रही है अमर पास्वान जीत की और लगातार बढ़ते जा रहे हैं और बोट का जो अंतर है वो एक बड़ा गयाब देखने को मिल रहा है एक बड़ा अंतर अब देखने को मिल रहा है और देखिए समय के साथ कि ये साफ होता जा रहा है कि कहीं न कहीं आर्जेटी की जीत हो सकती है हमारे संवल आता निशेद लगाता चुनावायोक से हमारे साथ लाइफ जुड़े हुए है निशेद का रुप करेंगे निशेद आपसे जना चाहेंगे कि आपको फिलाल कोई अपडेट मिली हो अभी तक बारवे राउंड की जो गिंती है वो उसका अपडेट आया है अब से कुछ दिरबाद तेरवे राउंड का भी अपडेट आजागा और ऐसी स्थितियां पहले राउंड के बाद से अमर पाश्वान के ही पक्ष में दिख रही हैं क्योंकि पहले राउंड की जो काउंटिंग हुई थी उसमें बेबी कुमारी जो बीजेपी की कंडिडेट है वो आगे चल रही थी बेबी कुमारी दूसरे स्थान पर ही अब तक बनी हुई है लेकिन पहले स्थान तक पहुचने में उनको बेहद दिखते हो सकती है क्योंकि जो वोटों का अंतर है वो लगतार बढ़ी रहा है और ऐसी ही स्थितिया आने वाले समय में भी होगी यह अनुमान लगाए जा रहा है